कंकर कंकर शंकर है और बूंद बूंद गंगा जल है। भारत के लिए हंसते हंसते प्राण न्योछावर करने में गौरव और गर्व का अनुभव करने की बात वो हमेशा कहा करते थे। अटल जी का पूरा जीवन आदर्शमयी प्रतिभा का ऐसा इंद्रधनुष था जिसमें मौलिकता की छाप सहज महसूस की जा सकती थी। माननीय राष्ट्रपति ने अपने श्रद्धा सुमन अर्पित किए। अटल जी ने भारतीयकरण को एक नई परिभाषा से गूंथा था। वे मानते थे कि परायों को अपना बनाने का नाम ही है भारतीयकरण। माननीय उपराष्ट्रपति इस समय पुष्पांजलि अर्पित करते हुए अटल जी मानते थे कि पर को स्व का स्वरूप देने का नाम ही है भारतीयकरण। ये कार्य अनादिकाल से चला आ रहा है। अपने आदर्श और कई अवसरों पर उन्हें अपना अभिभावक मानने वाले माननीय प्रधानमंत्री इस समय उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं।
लोकसभा स्पीकर ओम बिरला जी ने भी उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया। अटल जी भारतीय राजनीति का वो चेहरा थे जो हमेशा सबके चहेते रहे। माननीय रक्षा मंत्री, माननीय गृह मंत्री, अटल जी मनुष्य के जुझारूपन के कायल थे। उनका स्वयं का व्यक्तित्व कम जुझारू नहीं रहा। इसलिए ही वे अपनी एक कविता में कहते हैं, आदमी को चाहिए कि वो जूझे, परिस्थितियों से लड़े, एक स्वप्न टूटे तो दूसरी गढ़े। उन्हें भारत के प्रति उनके निस्वार्थ समर्पण और 50 से अधिक वर्षों तक देश और समाज की सेवा करने के लिए भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न 2015 में दिया गया। अटल जी की दत्तक पुत्री नमिता और उनके परिवार के लोग इस समय उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं।